नमस्कार दोश्तों रजनी मिश्रा चैनल पर स्वागते आप सभी का आश्यक करती हूं कि आप सभी लोग अच्छे और स्वाश्त होंगे अगर आपको गाड़निंग करने का सौक है और आपको गाड़निंग करनी हैं और पौदे लगाने हैं और आपके पास अगर पॉट्स नहीं है तो कुछ इस तरह से आप बना सकते हैं वो मैं आपके साथ सेर कर रही हूं और देख लीजिए आप यह भी बोटल है और इसमें भी इमने निकलती रहती है और उनसे हम गाडिनिंग कर सकते हैं और अपने प्लांटर सुनदर सुनदर बना कर पोढ़े लगा सकते हैं इसमें परपल हाट लगा है छोटी चोटी बॉटल है देख सकते हैं और यह देखिए इस तरह से बॉटल को कट किया थोड़ा पैंट किया थोड़ा लुक देने के लिए और देखिए कितना प्यारा सा हमारा यह पोर्चला का चल रहा है बहुत अच्छे फूल खिलते हैं किया हूए कितना प्यारा हमारा प्लांटर तैयार हो गया है तो इस तरह से आप बॉटल के और यह और अगरे इत्बिशीर थिसमें बनाकर पोते लगा सकते हैं देखिए और देखिए और चोटी च यह चुटी हैं और दो बोड़ लीटर के लिए प्लांटल है और इसमें हमने अजवान लगाया हुआ है और देखिए कितने अच्छी तरह से चल रहा है कितना घंणा हो गया है और कितना बड़ा हो गया आप देख सकते हैं और यह मेरे पास एक कैटली पड़ी ती चाहिकी यह कुछ यूज नहीं था इसका और इसमें हमने इ का कंटेनर बिल्कुल छोटा सा यह और इसमें देखिया इस पाडल प्रांड कितना चल रहा है देखिए इसके इसके बेभी प्लांटः कितने प्यारे दिख रहे इन गाडनिंग की सुरुवात और हमारे को सौक था तो हमने अपना सौक भी पूरा किया देखिए फ्रेंड ये बेस्टेज डिब्बे थे इनको कबाड में दे रेते हैं कबाड में नहीं दीजिए और इस तरह से इन पर पैंट कर लीजिए और पौदे लगा लीजिए देख सकते कितनी अच्छी तरह से हमारे पौदे ओड़ चल रहे हैं हमारे छोटी चोटी बॉटल में देखिए देखिए इस तरह से देख सकते हैं विल्कुλ चोटी सी बॉटल है देखिए और यह डिब्बे का हमने ये बनाया हुआ है बुड़ा जी और इसके अंदर हमने यह रख दिया है देखी आप कितना सुन्दर और प्यारा लग रहा है और हमारे गाडन को सोभा भी दे रहा है देखिये फ्रेंट ये भी पैंटके डिपने और कुछ इस तरह से हमने इनको लुक दिया है कितने अच्छे सुन्दर दिख रहे होंगे आपको प्लांट तैयार हो गए हमारे और इसमें पौदी लगा दियो हमने देख सकते आप बहुत प्यारे से इसमें सुंधर से फूल खिलते हैं और िपह दिखाते हैं और यह देखीं मिठाई कीडिब्वे हमारे घरों में आते हैं और उनको कबाड में फैंक देते हैं कबाड में फैंकने से अच्छा है आप अपने गार्डन को सजाईए देखिए हमने इसमें जैट प्लांट लगाया हुआ है और यह जब जैट प्लांट बड़ा हो जाता है तब मैं इसको पॉर्ट में रिपोर्ट कर देती हूँ और बड़े हो जात लगा रखिए यह टटल वायन है और यह भी टटल वायन है इसमें यह भी मिठाई के डिपा तो असी तरह से हम अपने प्लांटर अपने घरों में ही निकलते हैं उन से हम अप बना सकते हैं और अपने पौद लगा सकते हैं और देखिए फ्रेंड ये ये भी देखिए दो लीटर की बोटल और इसमें हमने बांडर जो को लगा रखा है और ये देखिए बोटल इस तरह से हमने बनाया है पॉट और इसमें हमने क्लांचो लगा दिया है और देखिए ये और देखिए ये एक जिपा था छोट ऐसा और तेल का इसमें हमने लगा दिया उपर का हिस्सा कट करके और हमारा बड़ा सा प्लांटर तयार हो गया इसमें हमने किलांचों लगा दिया तो इस तरह यह रियो का प्लांट लगाया है देख सकते हैं आप और इस तरह से हमारे घर में प्लांटर पड़े होते हैं और हम बेस्टेज में फैंक देते हैं तो फ्रेंड इस तरह से आप उन पर कुछ क्रेटिविटी की जिए और अपने बहुते लगाईए देख सकते हैं फ्रेंड हमारा ये पूरा के पूरा बोटल गाडन है ये देखिए आप इसी तरह आप भी बना सकते हैं और पौदे लगा सकते हैं फ्रेंड और अपने सौक को पूरा भी कर सकते हैं फ्रेंड देख सकते हैं आप पूरा के पूरा बोटल गाडन है फ्रेंड ये मेरी वीडियो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना और कमेंट भी करना थैंक यू